Good evening everyone, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज का जो टॉपिक है वो है Organizations and founders, यानी कि जो भी महत्वपूर्ण संस्थाएं आधुनिक भारत के समय पे हुई थी, Modern History का ये टॉपिक रहेगा। तो उस समय में बनी हुई संस्थाएं और उनके founders और किस वर्ष में वो बनी, इस बारे में हम लोग बात करेंगे। केवल इंपॉर्टेंट संस्थाओं को इसमें शामिल किया गया है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा गिव अवे क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। Who founded Land Holder Society? Land Holder Society की स्थापना किसने की? ऑप्शन है देवेंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी या फिर लाल बहादुर शास्त्री। तो इसका सही जवाब आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में देंगे। जो लोग हमें सही जवाब देते हैं उनमें से किसी एक को देते हैं हम स्टैटिक जीके की ये किताब। बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है आप लोगों की तैयारी के लिए। पिछले 8 साल के सारे एमसीक्यू आपको इसमें मिल जाएंगे स्टैटिक से रिलेटेड। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में ये अवेलेबल है, बाइलिंगुअल है, मतलब बाइलिंगुअल तो नहीं है, हिंदी की अलग है और इंग्लिश की बुक अलग है। टॉपिक वाइज इसमें वन लाइनर एमसीक्यू की फॉर्म में क्वेश्चन है। इन सभी एग्जाम्स के लिए ये इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ये आपको आपके नियरेस्ट बुक स्टोर पे मिल जाएगी। उसके अलावा आप हमसे ले सकते हैं, मोबाइल नंबर पर कांटेक्ट भी कर सकते हैं। इन वेबसाइट से आप इसको ले सकते हैं या फिर इसका अमेज़ॉन का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। और ये बुक आपको किस तरीके से हेल्प करेगी वो देखने के लिए आप इसकी कुछ वीडियोस देख सकते हैं जो हमारे चैनल पर भी हैं, और कुछ इसके पिक्चर्स हमारे टेलीग्राम ग्रुप में हैं। आप लोग टेलीग्राम से जुड़िए, उसका लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न, who founded the Vishwa Bharati? Vishwa Bharati की स्थापना किसने की? ऑप्शन है हेनरी डेरेजियो, राजा राम मोहन राय, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर स्वामी विवेकानंद। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number C, Rabindranath Tagore. तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने की थी विश्व भारती की स्थापना। Visva Bharati Institute was founded by Rabindranath Tagore in 1921। Who founded the Ramakrishna Mission? Ramakrishna Mission की स्थापना किसने की? ऑप्शन है हेनरी डेरेजियो, राजा राम मोहन राय, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर स्वामी विवेकानंद। तो सभी जानते हैं रामकृष्ण परमहंस जी के ये परम शिष्य थे स्वामी विवेकानंद जी। ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा। Ramakrishna Mission was established on 1 May 1897 by Swami Vivekananda, the great disciple of Ramakrishna Paramahansa. Headquarter है इसका बेलूर, कोलकाता में। Who founded Prarthana Samaj? Prarthana Samaj की स्थापना किसने की? ऑप्शन है ज्योतिबा फुले, राजा राम मोहन राय, आत्माराम पांडुरंग या फिर स्वामी विवेकानंद। तो प्रार्थना समाज की स्थापना करने वाले थे Atmaram Pandurang ji. Option C will be the correct answer. तो it was founded by Atmaram Pandurang, Mahadev Govind Ranade and historian R.G. Bhandarkar. इन तीनों ने मिलकर इसकी स्थापना की 31 मार्च 1867 को बम्बई में। When was the Hindu Mahasabha organization established? Hindu Mahasabha संगठन की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1915, 1916, 1917 या फिर 1919। तो हिंदू महासंगठन 1915 में हुई थी। Option A will be the correct answer.
और इसके अलावा मदन मोहन मालवीय जी ने 1916 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को भी बनाया था और हिंदू महासंगठन की स्थापना इन्होंने कुंभ मेले में की थी, कुंभ मेले के समय। When was Swaraj Party establish? Swaraj Party की स्थापना कब हुई थी? 1919, 1923, 1939 या फिर 1985? 1919, 1923, 1939 या फिर 1985। देखिए, जो स्वराज पार्टी है, जब असहयोग आंदोलन की समाप्ति की घोषणा महात्मा गांधी जी ने की थी तो उस समय पे जो ये स्वराज पार्टी है इसको स्थापित किया था। कुछ लोग जो है महात्मा गांधी जी के उस डिसीजन से खुश नहीं थे, तो ये थे जो देशबंधु के नाम से जाने जाते थे चितरंजन दास जी और मोतीलाल नेहरू। 1923 में इन्होंने मिलकर इसकी स्थापना की। तो देशबंधु तो चितरंजन दास जी को कहते हैं, ठीक है, और दीनबंधु, दीनबंधु की संज्ञा किसे दी गई थी? C.F. Andrews. C.F. Andrews को दी गई थी दीनबंधु की उपाधि। Who founded the Home Rule League? Home Rule League की स्थापना किसने की? ऑप्शन ए है बाल गंगाधर तिलक, बी है एनी बेसेंट, सी है रविन्द्रनाथ टैगोर या फिर ऑप्शन डी है ए एंड बी बोथ। तो होम रूल लीग की स्थापना बाल गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट दोनों ने ही अलग अलग स्थानों पर की थी। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, A and D both. Home Rule League was founded in 1916 by Bal Gangadhar Tilak and Annie Besant. और जो एनी बेसेंट जी हैं ये INC Indian National Congress की प्रथम महिला अध्यक्ष भी बनी थी। Who founded the Young Bengal? Young Bengal की स्थापना किसने की? ऑप्शन है हेनरी विवियन डेरोजियो, राजा राम मोहन राय, रविन्द्रनाथ टैगोर या फिर स्वामी विवेकानंद। देखिए, जो हेनरी डेरोजियो थे वो सही जवाब है ऑप्शन ए। बहुत ही कम उम्र में इनकी मृत्यु हुई, बहुत ही युवा थे ये, लेकिन इन्होंने कुछ ही वर्षों में बहुत ज़्यादा काम इंडिया में किया। तो 1828 में इन्होंने यंग बंगाल की स्थापना की और ये एक लीडर और मोटिवेटर दोनों ही थे यंग बंगाल मूवमेंट में। Who founded the Satyashodhak Samaj? Satyashodhak Samaj की स्थापना किसने की? ऑप्शन है ज्योतिबा फुले, राजा राम मोहन राय, रविन्द्रनाथ टैगोर या फिर स्वामी विवेकानंद। तो सत्यशोधक समाज की स्थापना करने वाले थे Jyotiba Phule. Option A will be the correct answer. अपनी पत्नी सावित्रीबाई फुले जी के साथ मिलकर इन्होंने इसकी स्थापना की थी। Satyashodhak Samaj was founded in 1873। He founded the first women's school in India on 3 February 1848। तो 1848 में पहला महिला स्कूल भी इन्होंने खोला और अपनी पत्नी सावित्रीबाई फुले जी के साथ में मिलके। इन्होंने दो इंपॉर्टेंट किताबें भी लिखी थी, वो आप ज़रूर नोट कीजिए, छत्रपति शिवाजी और गुलामगिरी। गुलामगिरी कई बार पूछा जाता है कि गुलामगिरी किसके द्वारा रचित पुस्तक है, तो छत्रपति शिवाजी और गुलामगिरी दो महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं ज्योतिबा फुले जी के द्वारा। Who founded the Brahmo Samaj? Brahma Samaj की स्थापना किसने की?
तो देखिए, ज्योतिबा फुले, राजा राममोहन राय, रविन्द्रनाथ टैगोर या फिर स्वामी विवेकानंद। तो ब्रह्म समाज हम सभी जानते हैं, Raja Rammohan Roy, option B will be the correct answer. Raja Rammohan Roy founded the Brahma Samaj in August 28. It was founded in Calcutta and Atmiya Samaj in 1884. तो 1814 में आत्मीय समाज की स्थापना की और उसके बाद में 14 साल बाद 1828 में ब्रह्म समाज की। एकेश्वरवादियों को उपहार नामक पुस्तक भी इन्होंने लिखी। उन्हें फादर कहा जाता था इंडियन प्रेस का। उसके अलावा उनकी एक मैगजीन, दो मैगजीन थी इंपॉर्टेंट, संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार। तो ये दोनों ही संबंधित हैं किससे? Raja Rammohan Roy. Who founded the Abhinav Bharat Society? Abhinav Bharat Society की स्थापना किसने की? Bal Gangadhar Tilak, Annie Besant, V D Savarkar या फिर जवाहरलाल नेहरू। तो अभिनव भारत सोसाइटी 1904 में स्थापित हुआ था VD Savarkar जी के द्वारा। Option C will be the correct answer. और अपने भाई गणेश दामोदर सावरकर जी के साथ में मिलकर इन्होंने की थी। When was the Ghadar Party founded? Ghadar Party की स्थापना कब हुई थी? 1911, 1912, 1913 या फिर 1915? 1911, 1912, 1913 या फिर 1915 में। तो गदर पार्टी की स्थापना ऑप्शन सी 1913 में हुई। Ghadar Party was founded in 1913 AD in San Francisco, America by the founder President Sardar Sohan Singh Bhakna and Vice President Lala Hardayal. देखिए, लाला हरदयाल जी का इसमें महत्वपूर्ण रोल था, लेकिन वो बाद में वाइस प्रेसिडेंट बने और प्रेसिडेंट बने सरदार सोहन सिंह भाकना। तो कई बार इसमें भी कन्फ्यूज़न रहता है। और सैन फ्रांसिस्को यानी कि भारत के बाहर स्थापित होने वाली ये एक संस्था थी। तो लाला हरदयाल जी ने इसमें मेन रोल निभाया, लेकिन वो इसके वाइस प्रेसिडेंट बने। When was the National Congress established? राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है 1885, 1887, 1889 या फिर 1985। तो INC की बात हो रही है, राष्ट्रीय कांग्रेस, इसकी स्थापना हुई थी 1885, ऑप्शन ए। और स्थापना का जो मुख्य श्रेय है, बम्बई में हुई थी स्थापना और AO Hume जी को मुख्य श्रेय जाता है। और जो पहले प्रेसिडेंट बने थे वो बने थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। AO Hume कभी भी इस संस्था के प्रेसिडेंट नहीं बने। तो पहले बने थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, पहली महिला बनी थी एनी बेसेंट, पहली भारतीय महिला बनी थी सरोजनी नायडू। तो इस प्रकार के प्रश्न इसके बारे में आते हैं। और उस समय गवर्नर जनरल कौन थे जब राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई? तो वो थे लॉर्ड डफरिन। आगे बढ़ते हैं, When was the Muslim League establish? Muslim League की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है 1904, 1905, 1906 या फिर 1907।
तो देखिए, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई। ऑप्शन सी आपका सही जवाब है। All India Muslim League was founded in Dhaka during British India on 30 December 1906. The league included many leaders including the Aga Khan, Khwaja Salimullah and Muhammad Ali Jinnah. After the formation of Pakistan in year 1947, the All India Muslim League became Muslim League. तो देखिए, मुस्लिम लीग की स्थापना 30 दिसंबर 1906 को हुई। इससे जुड़े हुए थे आगा खां, ख्वाजा सलीमुल्लाह और मोहम्मद अली जिन्ना। और 1947 के बाद में इसे ऑल इंडिया मुस्लिम लीग भी कहा जाने लगा। When was the Servants of India Society establish? Servant of India Society की स्थापना कब हुई? 1905, 1906, 1907 या 1908, 1905, 1906, 1907 या फिर 1908 में। तो ये स्थापना हुई थी 1905। Option A will be the correct answer. Gopal Krishna Gokhale founded the Servants of India Society. It was formed in 1905 in Pune, Maharashtra. When was the Khudai Khidmatgar movement found? Khudai Khidmatgar movement की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1920, 1923, 1929, 1934। तो खुदाई खिदमतगार आंदोलन की स्थापना हुई थी ऑप्शन सी 1929 में। Khudai Khidmatgar movement was founded in 1929 by Abdul Ghaffar Khan. He is called Frontier Gandhi. इन्हें फ्रंटियर या फिर सीमांत गांधी की संज्ञा भी दी गई। 1987 में ये बने थे पहले भारतीय जिन्हें भारत रत्न मिला था। Who founded the Forward Bloc? Forward Bloc की स्थापना किसने की? ज्योतिबा फुले, सुभाष चंद्र बोस, रविन्द्रनाथ टैगोर या फिर स्वामी विवेकानंद। तो फॉरवर्ड ब्लॉक तो एक इम्पॉर्टेंट संस्था थी, सुभाष चंद्र बोस जी ने इसको स्थापित किया। Option B will be the correct answer. All India Forward Bloc is a national political party of India. This group was established in 1939. Netaji Subhash Chandra Bose founded. When was Azad Hind Fauj, ये भी बोस जी के द्वारा ही फाउंड की गई थी। 1942, 44, 46 या 48, 1942, 1944, 1946 या 1948 में। तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना टोक्यो जापान में हुई, 1942 में हुई। Option A will be the correct answer. तो देख सकते हैं। Who founded Arya Samaj? Arya Samaj की स्थापना किसने की? ऑप्शन है ज्योतिबा फुले, सुभाष चंद्र बोस, रविन्द्रनाथ टैगोर या फिर स्वामी दयानंद सरस्वती। तो देखिए, जो आर्य समाज की स्थापना करने वाले हैं इनका नाम है Swami Dayanand Saraswati. Option D will be the correct answer.
Arya Samaj is a Hindu reform movement. Hindu धर्म का एक सुधारवादी आंदोलन था, स्वामी दयानंद सरस्वती जी द्वारा। बॉम्बे में था, 1875 में प्रारंभ हुआ। Who founded the Deccan Education Society? Deccan Education Society की स्थापना किसने की? Option M G Ranade, V G Chipdongar, G G Agarkar या फिर ऑल ऑफ the above. तो दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना option D all of the above इन सभी ने की थी। The land holders society, sorry, who founded the Madras Native Association? Madras Native Association की स्थापना किसने की? ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले या फिर गजुला लक्ष्मी नरासु चेट्टी। तो मद्रास नेटिव एसोसिएशन की स्थापना की थी option number D Gajula Lakshmi Narasu Chetty. The Madras Native Association MNA established in 1952 at present day Chennai was the first Indian political association. तो दक्षिण भारत का ये पहला इंडियन पॉलिटिकल एसोसिएशन था, founded by Gajalu Lakshmi Narasu Chetty. Who founded East India Association? East India Association की स्थापना शिशिर कुमार घोष, दादा भाई नौरोजी, A.O. Hume या फिर व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की जो स्थापना हुई ऑप्शन बी दादा भाई नौरोजी द्वारा की गई। Who founded India League in 1875? तो 1875 में इंडिया लीग की स्थापना किसने की? M G Ranade, V G Chipdongar, Shishir Kumar Ghosh, none of the above. तो देखिए 1875 में आर्य समाज की स्थापना भी हुई दयानंद सरस्वती जी द्वारा और शिशिर कुमार घोष ने की इंडिया लीग की स्थापना। When was Madras Mahajan Sabha established? Madras Mahajan Sabha की स्थापना 1880, 1881, 1882, 1884, 1880, 1881, 1882 या फिर 1884। तो सही जवाब है 1884, ऑप्शन डी 1884 में हुई। Madras Mahajan Sabha was an Indian nationalist organization based in the Madras Presidency along with the Poona Sarvajanik Sabha, Bombay Presidency Association and the Indian Association. तो मद्रास महाजन सभा जो है ये किस किस को मिलाकर, तो पूना सार्वजनिक सभा, बॉम्बे प्रेसिडेंसी और इंडियन एसोसिएशन को मिलाकर की गई थी और ये सभी INC के प्रीडेसर बने। मद्रास महाजन सभा 1884 में आया। पूर्णा सार्वजनिक सभा की स्थापना कहाँ हुई? पूर्ण सार्वजनिक सभा की स्थापना गोवा, पुणे, मुंबई या फिर कलकत्ता। तो इसकी स्थापना पूना में हुई। Option B will be the correct answer. The Poona Sarvajanik Sabha was establish in 1867 at Poona. It has the objective of serving as a bridge between government and people.
मद्रास महाजन सभा के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है सुब्रमण्यम अय्यर, वी राघवाचारी, पनपक्कम आनंद चार्लू या फिर ये सभी। तो मद्रास महाजन सभा से ये सभी जुड़े थे। Option D will be the correct answer. तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, आप इसका PDF भी पाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं। आज के लिए धन्यवाद।